Hello friends, welcome to YouTube channel EDUCATION NIKETAN. Sixty seven BPSC re exam का इंतज़ार कर रहे अभ्यर्थियों के लिए एक बैड न्यूज़ है और बैड न्यूज़ यह है कि आज शाम को मिली जानकारी के अनुसार सिक्सटी सेवन BPSC प्रीलिम्स की परीक्षा में अब लंबा विलंब हो सकता है। यानी कि एक चीज़ लगभग कंफर्म हो गई है कि अब परीक्षा का आयोजन न तो अगस्त महीने में होगा और न ही सितंबर महीने में। अब जो सूचना मिल रही है, आज शाम को जो सूचना मिली है, उसके अनुसार परीक्षा का आयोजन या तो अब अक्टूबर के आखिरी हफ्ते में या नवंबर के प्रथम या द्वितीय हफ्ते में कराया जा सकता है। इस संबंध में जो आधिकारिक जानकारी है कुछ दिनों के बाद ऑफिशियल वेबसाइट पर उपलब्ध कराई जाएगी। अक्टूबर के आखिरी हफ्ते में भी प्रीलिम्स की परीक्षा होने की संभावना कम है, क्योंकि उसमें दिवाली और बहुत सारे फेस्टिवल हैं। यानी कि अब मान के चले कि अब आपके पास अगस्त, सितंबर और हाफ अक्टूबर लगभग सत्तर से पचहत्तर दिन हैं, यानी कि पचहत्तर से अस्सी दिन के बाद ही प्रीलिम्स की परीक्षा का आयोजन किया जाएगा। इस लंबे समय में आप चाहें तो मुख्य परीक्षा की तैयारी में जुड़ सकते हैं। आप सेवेंटी परसेंट समय मुख्य परीक्षा को दें और तीस परसेंट समय प्रीलिम्स परीक्षा को दें। मुख्य परीक्षा में सबसे उपयोगी है आंसर राइटिंग। इस बार जो रिजल्ट आया है, EDUCATION NIKETAN के जो आंसर राइटिंग प्रोग्राम चल रहा था, उससे तरुण कुमार पांडे, जिनका कि इंटरव्यू भी हमने आपके साथ साझा किया है, रुपेश कुमार, जिनका इंटरव्यू हम कल आपके साथ साझा करेंगे, इन दोनों का मीडियम इंग्लिश है और इन्होंने लगातार उत्तर लेखन किया है। इनकी कॉपी भी हम आपके साथ ग्रुप में साझा करेंगे और हमारा जो EDUCATION NIKETAN का ग्रुप है उसमें हमने तरुण कुमार पांडे की कॉपी भी साझा की है। नई परिस्थितियों को ध्यान में रखकर हमने 12 अगस्त 2022 से 75 डेज आंसर राइटिंग प्रोग्राम की शुरुआत की है, जो हमारा ऑलरेडी छः छः बैच रनिंग है। ये सेवेंथ बैच है। इंग्लिश और हिंदी दोनों ही मीडियम में है। मॉडल आंसर भी हिंदी और इंग्लिश दोनों मीडियम में अवेलेबल रहेंगे। जुड़ने के लिए आपको दिए गए नंबर पर फ़ोन पे या पेटीएम या गूगल पे करना होगा और उसकी स्लिप आपको नीचे दिए गए व्हाट्सएप नंबर पर अपने name, name of examination, Telegram का नंबर, ईमेल आईडी और स्क्रीनशॉट के साथ साझा करना होगा। किसी भी जानकारी के लिए इस नंबर पर आप व्हाट्सएप कर सकते हैं। और जो छियासठवीं BPSC का एक ट्रेंड मैं आपको बताता हूँ कि जो दोनों स्टूडेंट मैंने आपके नाम लिए उन्होंने प्रथम चरण में सफलता प्राप्त की है। और भी दो स्टूडेंट हिंदी माध्यम के हैं, उन्होंने भी प्रथम चरण में सफलता प्राप्त की है, यानी फर्स्ट अटेम्प्ट में ही उन्हें सफलता प्राप्त हुई है। इस बार के टॉपर हों या सिक्स रैंक हों, अगर टॉप रैंकर में भी देखें तो फर्स्ट अटेम्प्ट वालों की पास होने की संभावना तेज़ी से बढ़ रही है, क्योंकि उनका जो राइटिंग स्किल है और जो आंसर राइटिंग पैटर्न है वो नए पैटर्न के अकॉर्डिंग है, जो कि एग्जामिनर अब उसे पसंद करते हैं। यानी कि पॉइंट वाइज फॉर्म में क्लासिफिकेशन बिल्कुल क्लियर हो, तो इन चीज़ों को आप डेली आंसर राइटिंग प्रैक्टिस करके इम्प्रूव कर सकते हैं।